जो लफज है शायद मुझे लगता है कि यह छोटा है इनकी कला के आगे तो गुरुजी जब बजा रहें थे तो अनन्द से सराबोर हो रहे थे सभी शुरोतागन तेकिन कुछ हालात और कुछ समय की वज़े से मैंने इनको विनती की कि गुरुजी ऐसे बात है तो इन्होंने बड़े बड़ अपन से उसको स्विकार किया हम रिम प्रार्थी है कि हम जो चाहते थे वो इन couple से समर्पित नहीं कर पाये तो इनका बहुत बड़ा-बड़ अपन है बड़े कालाकारों का कि अन्होंने इस छोटी सी विनती को स्विकार किया हमारे मंच पर इस संध्या बेला की आज की अंतिम प्रस्तुति लेकर रिंपा शिवाजी भारत में ही नहीं अंतर राष्ट्रिय ख्याती प्राप्त तबला वादिका कुछ बर्सों तक तबला वादिक शब्द जो था वो परियोग में लाया जाता था आज तबला वादिकाएं भी इस स्परधा में इस फिल्ड में तबला वादन के क्षेत्र में आगे आ रही हैं और इसके लिए बहुत बड़ा श्रे रिंपा शिवाजी को जाता है जिनोंने पंजाब भारत और तेश विदेश की युवतियों में तबला वादन की प्रतिस्परधा पैदा की और आज डॉक्टर एचे स्टेज म्यूजिक इंस्टिटूट फूले नहीं समा रहा रिंपा शिवाजी को मंच पर आसीन करते हुए मैं एक बार फिर श्रोतां से कहूंगा कि जूरदार तालियां इनके लिए आज की इस बेला में हम सब इनको सुनने को आतुर थे इनको सुनने की ललक इनको सुनने की लालसा मन में बहुत दिनों से थी कभी हमारे इस फेस्टिवल में आएं और इसकी शुबा बढ़ाएं और आज वो घड़ी वो पल इश्वरिय क्रिपा से गुरु जनों के रिम्पा शिवा जी अपनी तबलावादन की प्रस्तुती दे रही है समय की कमी की वज़े से इन से जादा बात नहीं कर पाया लेकिन इनका नाम किसी तारुफ को महताज नहीं है और आज ये जो बजाएंगी ये स्वैम अपने आप अपने श्री मुख से आपको बताएंगी और इनके साथ हार्मोनियम संगत कर रहे हैं श्री भीशम जी जो अमबाला से है आप इन दोनों का लाकारों का अभिवादन कीजिए और मैं दर्मियान में से चाहूंगा इजाजत प्रिम्पा शिवा जी हैं भीशम जी हैं ये मंच है डॉक्टर एच स्टेज मेमोरियल मुजिक फेस्टिवल 2018 की ये संध्या वेला की अंतिम प्रस्तुती है और आप तमाम तमाम हाजरीन नाजरीन श्रोतागन इस सभागार में मौजूद हैं शुक्रिया दुत्फ लेजिए प्रस्तुत्फ लेजिए प्रस्तुत्फ लेजिए प्रस्तुत्फ लेजिए कर दो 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 झाल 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 झाल